यह कहावत इस घटना पर फिट है कि शराब के नशे में गीदड़ भी शेर बन जाता है। हुआ भी यही कि होली के दिन बच्चों को पढ़ाने के school के डायरेक्टर शराब का सेवन किया और फिर राइफल और पिस्टल लेकर school कैंपस से बाहर निकलकर स्थानीय लोगों को धमकाने लगे। राइफल और पिस्टल चमकाने और लोकल लोगों को धमकाने की आवाज़ जब स्थानीय लोगों ने सुनी तो school के डायरेक्टर साहब का वीडियो बनाना शुरू कर दिया। इसी बीच आरोप के मुताबिक school संचालक ने एक घर के बाहर जाकर हंगामा शुरू किया और लोगों को मारने की धमकी देनी शुरू कर दी। इसी बीच एक महिला का हाथ पकड़ने का भी आरोप लगा। तब तक भीड़ इकट्ठी हो गई और बेचारा शराब के नशे में राइफल लेकर शेर बनने की जगह गीदड़ बन गया। लोगों ने वीडियो बना ली और police को फ़ोन कर school संचालक की करतूत बताई तो तत्काल school कैंपस के बाहर police की टीम पहुंच गई और school संचालक police की गाड़ी देख school में घुस गया, पर police वाले ने उसे जाकर पकड़ लिया। police की हिरासत में जाते ही school संचालक घिघियाने लगा और कहने लगा कि उसे छोड़ दो, उसकी इज्जत उतर रही है। पर police वाले उससे ले जाकर पेट्रोल गाड़ी में बिठा थाने ले गए। पूरा मामला बिहार की राजधानी patna का है। patna के बाईपास थाना इलाके में चल रहे सिटी patna सेंट्रल school के संचालक पीके दर्शन को हिरासत में ले लिया गया और उसकी राइफल और पिस्टल भी जब्त कर ली गई। मामला होली के दिन का है और होली में शराब बंद बिहार में शराब पीकर इस तरह हंगामा करना school संचालक को महंगा पड़ गया। अब आपको बताते हैं कि पहले घटना क्या हुई। स्थानीय लोगों और पीड़ितों से सुनिए पूरी कहानी।
हम अपने घर पे थे दीरा पर में, हमारी वाइफ झाड़ू दे रही थी तो हमारी वाइफ को मतलब ऐसे से रिवाल्वर टना के यहाँ कौन रहता है ऐसे से करके पूरा जो है ये हमारे वाइफ को डरता, वाइफ जो है भाग गई अंदर।
कौन लोग हैं, कहाँ पे घटना घटी है?
हमारे घर इसी school के बगल में।
सर ये पहला दिन भी आए थे तो हमको देखे तो हमको कहते हैं कि गोली मार देंगे, तुम यहाँ कैसे है, ये रास्ता हमारा पर्सनल है, किसी का रास्ता नहीं है, हम रास्ता बंद करेंगे, तुम लोग उधर से जाओ।
आइए अभी आइए। श्रीमान आइए आइए आप आइए
ये जो रास्ता देख रहे हैं ना सर, ये कहते हैं कि patna city central school के डायरेक्टर साहब है डॉक्टर पी के दर्शन जी, ये हर बात में बंदूक दिखाते हैं।
कौन लोग हैं, कहाँ पे घटना घटी है? आज क्या घटना घटी?
आज भी बंदूक दिखा रहे थे, चाची का हाथ पकड़ लिए थे, तो हम चचा को फ़ोन किया कि आइए यहाँ ऐसा ऐसा बात है, तो चचा आए मेरे।
राइफल दिखा के क्या
राइफल है सर, हम लोग रिकॉर्डिंग है आपके पास, आपको भी रिकॉर्डिंग भेज देंगे सर।
कहता है कि हम कुछ भी कर सकते हैं।
राइफल दिखाता है दूध को, कहता है कि देखो सामान सब है, तुम लोग क्या करेगा।
और किस हालत में था?
इन नशे के हालत में था सर, नशे की हालत में थे ये।
police आई, क्या आश्वासन मिला?
पु-, police आई, कोई आश्वासन नहीं, कहते हैं कि हम लोग काम कर रहे हैं, हम लोग काम कर रहे हैं। इसके पहले भी school के बच्चे के साथ रेप किए हैं, कोई कुछ नहीं होता, और कहते हैं कि हमको कोर्ट से बरी हो जाएंगे, तुम लोग चिंता नहीं करो।
अपना नाम बताइए।
शुभम।
दरअसल मामला की तूल पकड़ते ही patna police की टीम ने घटनास्थल से school संचालक पीके दर्शन को हिरासत में ले गई और नशे में टुल school संचालक को शराब पीने की जांच कराई। इस school संचालक के हिरासत में जाते ही स्थानीय लोगों ने राहत की सांस ली है। खुलासा के लिए पटना सिटी से अरुण कुमार की यह रिपोर्ट।